हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे cholesterol की मेडिसिन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इश्यूज़ पर। कुछ कॉमन सवालात जो ज़्यादातर लोग हमसे cholesterol medicine संबंधित पूछते हैं, उन सारी चीज़ों को आज डिस्कस करेंगे। आ, सबसे कॉमन सवाल, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल जो लोग हमसे पूछते हैं कि cholesterol की दवा को कब चालू करना चाहिए। अगर एक बार किसी की cholesterol की रीडिंग अगर ज़्यादा आ गई, मान लीजिए ट्राइग्लिसराइड 200 आ गया, 250 आ गया, या किसी का ldl cholesterol 180 190 आ गया, तो क्या मेडिसिन स्ट्रेट अवे स्टार्ट कर देनी चाहिए? गाइडलाइंस में ऐसा कोई क्लियर मेंशन नहीं है, पर मेरा नॉर्मली रिकमेंडेशन ये रहता है कि एटलीस्ट सिक्स मंथ्स तक आप मेडिसिन के बिना ट्राई करिए, आ, कितना आप cholesterol control कर पाते हैं। मान लीजिए अगर आपका cholesterol बहुत ही ज़्यादा हाई है, एल डी एल दो सौ ढाई सौ पार कर चुका है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आ, ये स्टार्ट करने से पहले एक बार एक दो लैब्स में इसको री वेरीफाई भी कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी कॉमनली मैंने ये देखा है कि लैब्स में एरर्स आ जाते हैं और एक लैब की वैल्यूज़ और दूसरे लैब की वैल्यूज़ में कई बार सिग्निफिकेंट डिफरेंस भी आ जाता है। कई बार ये बहुत छोटे टेक्निकल इश्यूज़ पे डिपेंड करता है कि किस तरह से ब्लड का सैंपल लिया, ब्लड सैंपल कितना डाइल्यूशन था, प्रॉपर प्रोसेसिंग हुई कि नहीं, किट में वेरिएशंस भी हो सकते हैं। तो इस वजह से कई बार डिफरेंट वैल्यूज़ सेम बंदे की एक दो दिन के अंतराल पर भी अगर करते हैं तो डिफरेंट वैल्यूज़ आ सकती हैं। इसलिए प्रॉपर फास्टिंग अगर सैंपल आपका ज़्यादा आ रहा है और अगर पेशेंट को cholesterol ज़्यादा है तो I would recommend कि एटलीस्ट सिक्स मंथ्स का एक बार पेशेंट को ट्रायल करने दीजिए कि वो कंट्रोल कर पा रहा है कि नहीं। उस दौरान सारी अच्छी डाइटरी रिकमेंडेशन, तेल की कम करना, एक्सरसाइज करना, व्यसन कंट्रोल करना, वजन कम करना, सब कुछ फॉलो करें। फाइबर डाइट हाई लेना, मेरे काफ़ी ट्राइग्लिसराइड्स और cholesterol रिलेटेड वीडियोज़ आप चाहे तो सब में टिप्स के लिए देख सकते हैं। सिक्स मंथ्स तक उसको करिए। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो फिर वो सारी चीज़ों के साथ में मेडिसिन को कीजिए। ऐसा नहीं कि मेडिसिन स्टार्ट किया तो बाकी सब बंद, ऐसा नहीं, मेडिसिन को साथ में उनके लीजिए, क्योंकि इसका मतलब ये है कि अगर सिक्स मंथ्स में भी पेशेंट cholesterol लेवल्स को कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, सिक्स मंथ्स में भी वो मेडिसिन लेने के का उसके लिए कंपलसरी हो रहा है और उसका cholesterol level cut off level से काफ़ी ज़्यादा है, पहले तो ये है कि उस व्यक्ति का कट ऑफ कितना है वो कैलकुलेट करना ज़रूरी है। एक यूरो स्कोर करके मैंने वीडियो आ, कुछ टाइम पहले आ, अपने चैनल पे पब्लिश किया था, वो चाहे तो आप देख सकते हो। उसमें आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपके एज और आपके रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से, आपके जो रिस्क फैक्टर्स है उसके हिसाब से आपका एलडीएल लेवल कितना होना चाहिए। और आपका मान लीजिए अगर 160 का कट ऑफ है तो 160 तक आप डाइट एक्सरसाइज से लाने का कोशिश कीजिए। अगर नहीं हो रहा है तो फिर आप लो डोज में स्टैटिन को स्टार्ट कीजिए। कितना ज़्यादा डिफरेंस है उसके हिसाब से आप मेडिसिन को स्टार्ट कीजिए। सबसे कॉमन मेडिसिन जो लोग यूज़ में यूज़ करते हैं वो स्टैटिन्स है, यानी cholesterol कम करने वाली H M G C O A reductase inhibitors है, क्योंकि इसके cholesterol में एल डी एल पे भी अच्छा इफेक्ट है, ट्राइग्लिसराइड पे भी अच्छा इफेक्ट है और एच डी एल पे भी पॉजिटिव इफेक्ट है। और सबसे ज़्यादा मोर्टेलिटी बेनिफिट या मृत्यु दर को कम करने के लिए सबसे पॉजिटिव इफेक्ट इस मेडिसिन का है, तो सबसे ज़्यादा यूज्ड यही मेडिसिन है। इसलिए अगर किसी को कोई भी पैरामीटर गड़बड़ है तो सबसे कॉमनली यही मेडिसिन को यूज़ करें तो सबसे ज़्यादा अच्छा है, आ, क्योंकि cholesterol control करने के अलावा भी बहुत सारे इसमें बेनिफिट्स आपको मिलेंगे।
सिक्स मंथ्स ट्रायल करने का बेसिक पर्पज़ ये है कि ज़्यादातर केस में अगर एक बार आपकी cholesterol medicine चालू हो जाती है तो ज़्यादातर आपको वो लाइफ टाइम लेनी पड़ती है। लाइफ टाइम इसलिए नहीं लेनी पड़ती क्योंकि उस दवा से कोई नशा हो जाएगा, कि आदत पड़ जाएगी, कि वो दवा के बिना फिर काम नहीं चलेगा, कि वो मेटाबॉलिज्म आपकी सप्रेस कर देगा, ऐसा नहीं है। पर लेकिन मान लीजिए कि अगर आप सिक्स मंथ्स में भी अपने cholesterol को डाइट एक्सरसाइज पर कंट्रोल नहीं कर पा रहे तो आगे भी आप कर पाओगे, इसके चांस कम ही है, तो उसका मतलब फिर आपको मेडिसिन लगेगा। हाँ, मेडिसिन लेने के बाद भी आप थोड़े दिन के बाद सिक्स मंथ्स में या वन ईयर में रीचेक करके देख सकते हैं कि आपका cholesterol लेवल्स अगर कम हो गया हो तो आप दवा को बंद भी कर सकते हैं। ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि दवा लाइफ टाइम ही लेनी पड़ेगी, पर मान के चलिए कि नाइन्टी परसेंट लोगों जिनको दवा चालू होती है उनको ज़्यादातर दवा लाइफ टाइम ही लेनी पड़ती है, क्योंकि एक बार अगर कोई व्यक्ति का एल डी एल दो सौ ढाई सौ है और वो अपना एल डी एल लेवल नहीं ला पा रहा है कट ऑफ के नीचे, छः महीने तक भी उसने ट्राई कर लिया, एक साल भी ट्राई कर लिया, फिर भी नहीं ला पा रहा है, तो फिर वो आगे भी ला पाएगा और उसको मेंटेन कर पाएगा बहुत मुश्किल है। कुछ लोग क्या है कि बहुत अग्रेसिव लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करके एक बार कंट्रोल कर लेते हैं, फिर लेकिन जहाँ उनकी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन बंद हो जाती है या उनका एक्सरसाइज और आ, बाकी परहेज बंद हो जाता है तो फिर वही हालत हो जाती है और फिर वही महीना दो महीना के अंदर फिर वो एल डी एल लेवल्स बढ़ना चालू हो जाते हैं, cholesterol लेवल्स बढ़ना चालू हो जाते हैं। तो अगर आप उसको मेंटेन कर सके तो ही मतलब है, नहीं तो फिर आपको मेडिसिन लेना ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये प्रॉब्लम मेडिसिन से क्यूरेबल है कि नहीं, काफ़ी लोग हमसे पूछते हैं। डेफिनेटली प्रॉब्लम क्यूरेबल नहीं है, कंट्रोलेबल है। दवाएं बॉडी के एंजाइम्स को मॉड्यूलेट करती है, जिससे बॉडी में cholesterol लेवल्स बनना बंद हो जाता है, ट्राइग्लिसराइड बनना या उसका अब्जॉर्प्शन कम हो जाता है, जिसकी वजह से आपके ब्लड के लेवल्स ठीक हो जाते हैं। पर जिस दिन भी आप दवा को बंद करोगे अगले दिन से वही हो जाएगा। बॉडी का एंजाइमेटिक स्ट्रक्चर को वो चेंज नहीं कर देगी दवा कि वो आपके एंजाइम जो कम बन रहे थे उसको हमेशा के लिए अच्छा कर देगी, वैसा नहीं कर सकती। दवा कंट्रोल कर सकती है उसको, जब तक आप दवा लोगे तब तक कंट्रोल रहेगा, जहाँ आप उसको बंद कर दोगे दवा फिर से वो बढ़ जाएगा। आ, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन ये है कि क्या ये दवा लाइफ टाइम लेनी पड़ती है? जैसा कि मैंने कहा ये दवा से कोई आदत पड़ जाती है, नशा हो जाता है या बॉडी उस पर डिपेंडेंट हो जाती है, ऐसा नहीं है। लेकिन ज़्यादातर केस में अगर आप लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से cholesterol नहीं कंट्रोल कर पाते तो मान के चलिए कि आपको ज़्यादातर केस में नाइन्टी परसेंट केस में लाइफ टाइम लेना पड़ सकता है। इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं? साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादातर मसल पेन्स बहुत सारे पेशेंट्स को होता है। इसमें मसल पैथी होना या मसल का डैमेज होना बहुत कम केस में होता है, उसके चांसेस काफ़ी कम है, वन परसेंट से भी काफ़ी कम चांस है। आ, लिवर का डैमेज होने का चांस थोड़े बहुत केस में होता है, पर उसका चांस भी वन परसेंट से भी कम है। ये ज़्यादातर रिवर्सिबल होती है, अगर आप स्टैटिन्स को वापस बंद कर देते हो तो अपने आप कम हो जाता है। काफ़ी लोग हमें पूछते हैं कि हम बाकी पैथीज के मेडिसिन को ट्राई करें, ये करें cholesterol कम करने के लिए हम अर्जुन छाल लें, ये काढ़ा, गार्लिक वार्लिक, पचास तरह की चीज़ें लें। मेरा सजेशन ये है कि जहाँ एलोपैथी में एक ऐसी मेडिसिन अवेलेबल है जिसके कोई सिग्निफिकेंट साइड इफेक्ट नहीं है, जो आपको गारंटेड रिजल्ट देती है और कंसिस्टेंट रिजल्ट देती है। बाकी कोई चीज़ों में भी आप जो भी प्रोडक्ट्स अगर ट्राई कर रहे हैं तो उसमें क्या है कि ये आपको गारंटेड या कंसिस्टेंट रिजल्ट नहीं देगी। कभी cholesterol कम हो जाएगा, कभी बढ़ जाएगा, कभी तीन महीने अच्छा रिजल्ट आ जाएगा, कभी ख़राब रिजल्ट आ जाएगा। तो आ, कई बार लोग गार्लिक को और ऐसी ऐसी चीज़ों को, अर्जुन छाल को बहुत हाई डोज में लेना चालू कर देते हैं, ये जाने बिना कि उसमें बाकी कौन से तत्व हैं, वो शरीर को गर्म कर रहे हैं, ठंडा कर रहे हैं, नुकसान कर रहे हैं, फ़ायदा कर रहे हैं, क्या चीज़ें जाने बिना लोग लेना चालू कर देते हैं। तो मेरा सजेशन है कि ये दवा नुकसान तो कर नहीं रही है, आपको लॉन्ग टर्म कुछ नुकसान कर नहीं रही है, एक टैबलेट ही खाना है, आप लहसुन की कलियाँ या पचास चीज़ें खा रहे हो, उसके बदले ये टैबलेट ले लीजिए तो आपको गारंटेड रिजल्ट मिल जाएगा और साइड इफेक्ट्स नहीं है। और cholesterol control करने के अलावा भी जो सिग्निफिकेंट एंडोथेलियल डिसफंक्शन पे बेनिफिट्स है, प्लाक स्टेबलाइजेशन का बेनिफिट है, हार्ट अटैक के रिस्क रिडक्शन का बेनिफिट है, स्टेंट बराबर पेटेंट रहेगा उसका बेनिफिट है, बहुत सारे बेनिफिट है स्टैटिन्स के। तो इसलिए मेरा सजेशन तो ये है कि cholesterol अगर आपका बढ़ रहा है तो एक्सपेरिमेंट्स करने के बदले, पचास तरह के नुस्खों पे जाने के बदले स्टैटिन्स ले लीजिए, वो आपको प्रॉपर वर्क करेगा। देखिए, कोई भी पैथी सुपीरियर या इन्फीरियर नहीं होती, उसमें ये होता है कि कोई पर्टिकुलर ड्रग की हम बात कर रहे हैं कि ये पर्टिकुलर बीमारी के लिए ये ड्रग इस पैथी में अच्छी है। कई कई चीज़ें हैं जो आयुर्वेदिक में अच्छी है, कई कई चीज़ें जो हैं जो होम्योपैथिक में अच्छी है, कई कई बीमारियों का इलाज एलोपैथी में अच्छा है। तो कौन सी पर्टिकुलर बीमारी में कौन सी दवा चल रही है और उसका क्या फ़ायदा नुकसान है, उससे हम जज करें तो ज़्यादा अच्छा है। हम एक पर्टिकुलर पैथी को डिस्क्रिमिनेट करें और दूसरे पैथी को सुपीरियर माने, एक को इन्फीरियर मांगे, तो वो आ, लोग फैक्ट्स पर बात नहीं करते, लोग कल्चर पे फिर बात करते हैं। वैसे जब हम बातें करते हैं तो लोग कल्चर पे आ जाते हैं कि हमारी सभ्यता में ऐसा है तो इसलिए ये सबसे अच्छा है। तो सभ्यता की हम बात नहीं करेंगे क्योंकि सभ्यता का कोई लॉजिक नहीं होता। हम बात करेंगे फैक्ट्स की, क्योंकि at the end of the day patient को रिजल्ट चाहिए। पेशेंट को आ, ये नहीं चाहिए कि पाँच हज़ार साल पहले क्या लोग फॉलो करते थे, लोग उससे आ, उस पैथी को या उस चीज़ों को फॉलो करना आज के डेट में कोई कंपलसरी नहीं है, क्योंकि बाकी सब चीज़ चेंज हो चुका है। उस ज़माने में तो सर्जरी में कोई एनेस्थीसिया भी नहीं था, उस ज़माने में तो सर्जरी के कोई इंस्ट्रूमेंट्स भी नहीं होते थे, पत्थरों से सर्जरी होती थी, पत्थरों को धार कर करके, या एनेस्थीसिया भी नहीं होता था, चार लोग लोगों को पकड़ के शराब पिला के फिर सर्जरी करते थे। तो उस ज़माने में ना कोई एंटीबायोटिक्स भी नहीं होते थे। जब इंडिया आज़ाद हुआ था तो इंडिया का एवरेज सर्वाइवल थर्टी टू ईयर्स था, आज सेवेंटी फाइव ईयर्स है। तो ये चीज़ों में मेडिकल साइंस का बहुत रोल है कि एंटीबायोटिक्स आई, अच्छी हार्ट अटैक और ये सारी चीज़ों के लिए अच्छे ट्रीटमेंट आए, इसलिए लोगों का लाइफ और सर्वाइवल बढ़ा। हम अगर ये मान के चले कि पाँच हज़ार साल पुरानी मेडिसिन बहुत इफेक्टिव है, तो फिर उसका मतलब तो ये कि हमें पाँच हज़ार साल पहले एनेस्थीसिया को भी मानना चाहिए और पाँच हज़ार साल पुरानी सर्जरी की पद्धति को भी यूज़ करना चाहिए, तो पेशेंट को वो भी फॉलो करना चाहिए। ऐसा तो हम नहीं कर सकते कि वो मेडिसिन में वैलिड है लेकिन सर्जरी में वैलिड नहीं है, कि एनेस्थीसिया में वैलिड नहीं है, कि गायनी में वैलिड नहीं है। पहले तो डिफ़िकल्ट लेबर होता ही नहीं था, सारे जो डिफ़िकल्ट प्रेगनेंसी वाले थे सब मर जाते थे, डिफ़िकल्ट जितने छोटे बच्चे थे सब मर जाते थे। सात आठ महीने से पहले अगर किसी की प्रीमैच्योर डिलीवरी तो सब बच्चे मर जाते थे। अब तो चार चार पाँच पाँच महीने के प्रेगनेंसी वाले बच्चों को भी लोग बचा लेते हैं, इतनी इंक्यूबेटर्स की फैसिलिटी हो गई है। तो ये मेडिकल साइंस की तरक्की है जिसकी वजह से ये सब चीज़ों में इंप्रूवमेंट हुआ है। तो हर चीज़ों को कल्चर से एसोसिएट करना मेरे हिसाब से तो गलत है। लिवर के एंजाइम्स, मसल एंजाइम्स और किडनी के पैरामीटर्स को कितना फ्रीक्वेंटली चेक करना चाहिए। अगर किसी को सीवियर पेन हो रहा है या प्रॉब्लम्स हो रही है तो उसको फ्रीक्वेंटली चेक करना चाहिए, हर दो तीन महीने में चेक करना चाहिए।
अगर कोई सिम्टम्स नहीं है तो दवा देने के टाइम लिवर एंजाइम्स को चेक करिए, उसके बाद साल भर में या एक दो साल में एक बार आप लिवर एंजाइम्स को चेक कर सकते हैं। स्टैटिन से कोई सिग्निफिकेंट परमानेंट लिवर डैमेज हो जाए और पेशेंट सिरोसिस में चला जाए और लिवर फेलियर में चला जाए, ऐसा कभी यूजली नहीं देखा गया है। ज़्यादातर जो भी थोड़ा बहुत लिवर एंजाइम्स रेज होते हैं वो रिवर्सिबल होते हैं, उसमें कोई सिग्निफिकेंट परमानेंट लिवर का डैमेज कुछ खास नहीं होता है। अगला इशू जो लोग पूछते हैं, क्या लिवर और किडनी के प्रॉब्लम में या मसल के टिश्यू के प्रॉब्लम में क्या है दवा कंप्लीटली बैंड है स्टैटिन्स? ऐसा नहीं है। अगर किसी को सीवियर लिवर का प्रॉब्लम है तो भी दिया जा सकता है। हाँ, उनको थोड़े कम डोज में देंगे और लिवर एंजाइम्स में क्या चेंजेस हो रहे हैं उसको देख के दिया जाएगा। अगर किसी को मसल की डिजीज़ है तो भी उनको स्टैटिन्स दिया जा सकता है। अगर क्लियर कट स्टैटिन्स का इंडिकेशन है और पेशेंट को हार्ट अटैक वगैरह आए तो ही देना चाहिए, अदरवाइज नहीं देना चाहिए। और देख के फिर आप देखते हो कि मसल एंजाइम्स वापस बढ़ रहे हैं कि नहीं, प्रॉब्लम आ रही कि नहीं। अगर सब कुछ ठीक है तो आप कंटिन्यू कर सकते हो, नहीं ठीक है तो बंद कर सकते हो, क्योंकि इसमें कोई परमानेंट डैमेज नहीं होता है। स्टैटिन्स लेने से क्या बॉडी का वजन कम होता है? ये बॉडी सिर्फ का सिर्फ cholesterol लेवल्स को कम करती है, बॉडी वेट से इसका कोई लेना देना नहीं है, तो इससे वजन कम नहीं होता है। ये मान के स्टैटिन्स को नहीं लेना है कि इससे वजन कम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लोग पूछते हैं कि cholesterol लेवल का अगर बहुत कम हो गए तो क्या, cholesterol लेवल अगर बहुत कम हो गए तो क्या बॉडी का मेम्ब्रेन बनना बंद हो जाएंगे, ब्लड बॉडी में ब्लीडिंग चालू हो जाएगी, ब्रेन ट्यूमर हो जाएगा, ब्रेन में ब्लीडिंग चालू हो जाएगी, कि लोगों को डायबिटीज़ का भी लोग इशू डिस्कस करते हैं। देखिए, बहुत लो स्टैटिन्स से अगर आप cholesterol कर भी देते हो तो ज़्यादातर स्टडीज़ जिसमें इवन थर्टी मिलीग्राम्स पर डेसीलीटर तक भी एलडीएल को लाया गया है, वहाँ भी ये देखा गया कि इसका कुछ ना कुछ बेनिफिट ही होता है, नुकसान ही होता नहीं होता। इवन 70 मिलीग्राम्स पर डेसीलीटर से नीचे भी, हालांकि गाइडलाइंस अभी तक 70 मिलीग्राम्स पर डेसीलीटर तक ही हाई रिस्क पेशेंट में जाने को बोलती है, एलडीएल लेवल्स की बात कर रहा हूँ, पर बहुत हाई रिस्क पेशेंट हो तो वहाँ पी सी एस के नाइन मॉलिक्यूल जो लेटेस्ट आया है cholesterol कम करने के लिए, काफ़ी महंगा मॉलिक्यूल है, उसके साथ जो स्टडीज़ है वो इवन शो कर रही है कि अगर 70 से भी नीचे आप 30 तक भी ले आओ तो भी पेशेंट को कोई सिग्निफिकेंट साइड इफेक्ट्स नहीं होता, उल्टा थोड़ा फ़ायदा ही होता है। तो इंडियन सोसाइटी ऑफ लिपिडोलॉजी के गाइडलाइंस में तो अभी आजकल 30 को ही उन्होंने कट ऑफ मान लिया है, हालांकि इंटरनेशनल गाइडलाइंस अभी तक 70 को मान रही है, तो हम ज़्यादातर 70 के हिसाब से ही ट्रीट करते हैं, पर 30 भी अगर आप ले जाओ एलडीएल लेवल्स को इतना नीचे भी तो भी नुकसान कोई नहीं है। अगला इशू डायबिटीज़ का आता है, क्या स्टैटिन से डायबिटीज़ होता है? मैंने एक सेपरेट वीडियो इस बारे में किया है। स्टैटिन से न्यू ऑनसेट डायबिटीज़ होने का चांस वन इन टू फिफ्टी सिक्स है। सिम्वास्टैटिन वगैरह से थोड़ा ज़्यादा रिस्क है, न्यूट्रल है अटोरवास्टैटिन और रोसुवास्टैटिन जो ज़्यादा इंडिया में मार्केट होती है, प्रावास्टैटिन कंपेरेटिवली थोड़ी सेफ है। इनका इंसुलिन सेंसिटिविटी पे थोड़ा इफेक्ट है, दो सौ छप्पन में से एक आदमी को अगर आप देते हैं तो थोड़ा रिस्क हो जाता है डायबिटीज़ होने का। पर ये सारी चीज़ों में आप बाकी पैरामीटर्स को प्रॉपरली नॉर्मलाइज करके अगर स्टडी करो तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि और बहुत सारे फैक्टर्स है, चाहे पेशेंट का बॉडी वेट है, पेशेंट का बाकी परहेज करने का है, सारे पैटर्न्स को अगर आप जज करोगे, उसका कितना एक्सरसाइज कर रहा है, किस तरह से डाइट को ले रहा है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो न्यू ऑनसेट डायबिटीज़ को अफेक्ट करती हैं। इसलिए सिर्फ डायबिटीज़ स्टैटिन से होता है ये पॉस्टुलेट कर पाना बहुत मुश्किल है। कोई बहुत बड़ी रैंडमाइज ट्रायल्स नहीं है, लॉन्ग टर्म फॉलोअप स्टडीज़ नहीं है। तो ज़्यादातर गाइडलाइंस ये कहती है कि अगर डायबिटिक पेशेंट है, प्री डायबिटिक है और इंडिकेटेड है तो स्टैटिन देना है। डायबिटीज़ हो जाएगा इस डर से आपको स्टैटिन बंद करना ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि उसमें लॉन्ग टर्म पेशेंट को फ़ायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा, ऐसा बहुत सारी स्टडीज़ ने शो किया है। आ, अगर किसी व्यक्ति को स्टैटिन का इंटॉलरेंस है तो क्या करना चाहिए? वैसे पेशेंट में एजेटिमिब और बेम्पेडोइक एसिड ये एलडीएल लेवल्स को कम करते हैं, हालांकि इन दोनों में भी मसल पेन होता है, थोड़ी न्यूअर मॉलिक्यूल्स है, थोड़ी कॉस्टलियर भी है। एंडोथेलियल डिसफंक्शन पे बेनिफिट या हार्ट अटैक पे बेनिफिट इसमें बहुत कम है। ये दोनों ही मॉलिक्यूल मृत्यु दर को कम नहीं करते हैं, अभी तक बहुत डेटा इसके बारे में नहीं आया है स्टैटिन्स के कंपैरिजन में, इसलिए ये दोनों मॉलिक्यूल फर्स्ट लाइन यूज़ नहीं करते स्टैटिन्स के बदले। स्टैटिन इंटॉलरेंट पेशेंट हो या मैक्सिमम डोज स्टैटिन्स देने के बाद भी अगर cholesterol कम नहीं हो पा रहा है, इतना ज़्यादा cholesterol है बॉडी में कि लेवल 300-400 है एलडीएल का और हम उसको 100-120 लाना है, नहीं ला पा रहे हैं फुल डोज देने के बाद भी, तो फिर आप ये दोनों को मेडिसिन को बेम्पेडोइक एसिड और एजेटिमिब को as an add on therapy use करते हैं और स्टैटिन्स के बदले यूज़ कम करते हैं। अगर स्टैटिन इंटॉलरेंट हो तो बदले यूज़ कर सकते हैं। अगर ट्राइग्लिसराइड्स किसी के ज़्यादा हैं और साथ में अगर एलडीएल ज़्यादा है तो उसमें भी स्टैटिन्स को यूज़ करना चाहिए। अगर ट्राइग्लिसराइड्स किसी का आइसोलेटेड ज़्यादा है, एलडीएल एचडीएल दोनों ही नॉर्मल है, तो वैसे पेशेंट में फिनोफिब्रेट यूज़ कर सकते हैं। अगर ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा है और एचडीएल कम है तो भी फिनोफिब्रेट को यूज़ करना चाहिए। ये मॉलिक्यूल के भी मसल पेन के साइड इफेक्ट्स हैं ये, लेकिन एलडीएल पे कोई इफेक्ट नहीं करता, मृत्यु दर पे कोई फ़ायदा नहीं है, हार्ट अटैक के रिडक्शन में कोई फ़ायदा नहीं है। इसीलिए एज फार एज पॉसिबल अगर cholesterol ज़्यादा है और साथ में ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा है तो स्टैटिन्स को ही प्रीफर करना चाहिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा मृत्यु दर को कम करने में डेटा स्टैटिन्स के साथ ही अवेलेबल है। अगर किसी का एचडीएल कम है तो क्या करना चाहिए? एचडीएल के लिए भी ज़्यादातर डाइट और एक्सरसाइज से उसको मैनेज करना चाहिए। एचडीएल बढ़ाने के भी मैंने वीडियोस पहले चैनल पे अपलोड किए, आप चाहे तो उन्हें देख सकते हैं। पर एचडीएल के लिए मेडिसिन देना बहुत ज़्यादा सार्थक साबित नहीं हुआ है। बहुत ज़्यादा स्टडीज़ जो एचडीएल के साथ हैं, टॉर्सीट्रैपिप और उसके लिए इलस्ट्रेट और इल्यूमिनेट ट्रायल्स, बड़ी ट्रायल्स आई थी, आप चाहे तो गूगल करके देख सकते हैं। ये ट्रायल्स ने यही शो किया था कि ये एचडीएल लेवल्स को बढ़ाने की जब हम मेडिसिन देते हैं तो पेशेंट को कुछ ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है और उल्टा मृत्यु दर ये ट्रायल्स में तो उल्टा बढ़ गया था, क्योंकि दवाओं के इतने साइड इफेक्ट्स थे कि वो दवा ही बैन हो गई। तो इसलिए एचडीएल लेवल को बढ़ाने के लिए आज के डेट में कोई ज़्यादा मेडिसिन नहीं आती। आप स्टैटिन से ही थोड़ा बढ़ा सकते हो, फिनोफिब्रेट से बढ़ा सकते हो। नाइसिन के भी बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट होते हैं कि पेशेंट को बहुत ज़्यादा फेशियल फ्लशिंग और साइड इफेक्ट्स होते हैं, प्लस नाइसिन भी बाकी चीज़ों में फ़ायदा कुछ खास नहीं करती है, इसलिए एचडीएल लेवल के लिए आइसोलेटेड ट्रीटमेंट करने का ज़्यादा इंडिकेशन नहीं है। डाइट और एक्सरसाइज से उसको मैनेज के लिए उसके लिए अलग से दवा लेने का उतना इंडिकेशन नहीं है।
आज के टॉपिक में हमने बात की कार्डियक मेडिसिन से रिलेटेड, cholesterol की जो मेडिसिन है उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट इश्यूज़ के बारे में। यदि इस टॉपिक को संबंधित आपकी कोई कमेंट्स, क्वेरी, सजेशन है, कोई और टॉपिक्स पर आप चाहते हैं वीडियोस बनाएं, कोई पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज है तो नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में बताइए, हम उन्हें कवर करने का ज़रूर प्रयास करेंगे। अंत में मैं Dr Navin Agrawal तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने इस टॉपिक को एंड तक देखा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा करने से चैनल को कंटिन्यू करने के लिए हमें इंस्पिरेशन और मोटिवेशन मिलती है। यदि आपकी कोई कमेंट्स क्वेरीज है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं। यदि आप सारे टॉपिक्स को डिटेल में नहीं देखना चाहते, सिर्फ वन मिनट ब्रीफ समरी देखना चाहते हैं टॉपिक्स का, तो रेगुलर बेस पे हम यूट्यूब शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। और उसको भी हमारे चैनल पे हमने प्लेलिस्ट में डिवाइड किया है। जो पर्टिकुलर बीमारी आपको है, जैसे BP, sugar, cholesterol, heart attack, heart failure, devices, जो पर्टिकुलर टॉपिक पर आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं वो प्लेलिस्ट पर जाइए हमारे चैनल पर और उसमें आपको जो रिलेटेड कंटेंट मिलेगा वो आपको ज़्यादा रेलेवेंट और यूज़फुल लगेगा। रैंडमली आपको सारे टॉपिक्स या कंटेंट ढूंढना नहीं पड़ेगा। Thank you.